नमस्कार इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ शिवम दूबे इंडिया वॉइस का बेहत पसंदीदा कारक्रम 36 गड कोशेल ले भूमे में आप सब का स्वागत है रुकरेंग एगली खबर की और आपको बता दें कि खबर रायपूर से है जहां 36 पर ग्रामीड विकास एवम पंचायती राजमंत्री गिरीराज सिंग रायपूर पहुंचे रायपूर एयरपोर्ट पर उपमुक्त मत्री विजेश शर्मा समेथ कई बीजेपी ने इनको जोरदार स्वागत किया के इंडरी मंत्री ने रायपूर सरकीट हाउस में पंचायत इसे काम कर सके उसके लिए हर सबके साथ बैठक करके आगे की कारवाई की जाएगी आपको बता दें कि गिराज सिंग 15 जनवरी तक प्रदेश में रहेंगे और विभागी अधिकारियों की बैठकी मंदिर संस्थान है ट्रस्ट है उसने सोनिया गांधी को भी निमंत्रन भेजा था या भेजा है खर्गे जी को भी भेजा है लेकिन ये नहीं जा रहे हैं क्योंकि ये हिंदू विरोधी रहे हैं आज से नहीं बरसों से नहरू जी ने सौमनाथ मंदिर के पुनर निर्मान में मुक्ख मंत्री वहां के मुक्ख मंत्री को भी कलास ली हमारे राजेंदर बाबू जो पर्थम राश्पती थे उनको भी मना किया क्योंकि वो कहते थे कि मैं बाइडिपॉल्ट मैं हिंदू तो वहीं बलदा बजार में किसी विबाग ड्रोन टेक्नोलोजी से किसानों की आये को दोगना करने के लिए हाइटेक खेती का प्रस्ट्रिक्शन दे रहे हैं आपको बता दें कि इस ड्रोन की शम्ता 10 लीटर राशायनिक खाद की है जो एक एकड़ में 15 मिनन में बीच की ब समय पर फसलों को बिमारियों से बचाया जा सकेगा दमतरी जिले के दुर्गा जुलर से पेश तौल की नोग पर डरा धमका कर लूट पार्ट करने वाले आरोपियों को पुलिस टीम ने गिरपतार कर लिया है आपको बता दें कि आरोपियों को गिरपतार कर लिया है तो वही आरोपियों के कबजे से एक देशी पिस्टल और मोटर साइकल जब्त की है खबरों में आगे बढ़ेंगे आपको बता दें कि पंकाजुर जिला में कुछ दिन पहले भाजपा जिला उपाध्यक शहसीम राय की हत्या कर दी गई थी तो वही अब भाजपा कारकरताओं का प्रदर्शन करके आरोपियों को फांसी देने की मांग की जा रही है आपको बताने कि भाजपा कारकरताओं ने कॉंग्रिस नेता बपा गांगुली सहींत अन्या आरोपियों का पुतला धन किया है क्योंकि कॉंग्रिस नेता बपा गांगुली ने नगर पंचायत की कुर्सी जाने की डर से भाजपा नेता की सुपारी देकर हत्या करा दी थी जिस बात का भाजपा करताओं में रोश है तो वहीं कांकेर पूलिस हत्या में शामिल 11 हा रुपियों को गरपतार कर लिया गया पूरे 36 गड़ में 1 नमंबर से धान खरीदी की शुरुवात हो चुकी है आपको बता दें कि प्रदेश सरकार ने धान का मूल 31 सो रुपे निरधारित किया था लेकिन धान खरीद की शुरुवात होने के साथ ही बिचोलिये भी सुरजपूर जिले में सक्री हो गये है जिन प नहीं खाद विभाग ने कई राइस मिलर्स और चावल संचालकों के यहां दबिश देकर लगवक 6477 बोरियों में रखा 2600 क्विंटल अवैद धान को जब्त किया है जिसकी अनुमानित कीमत 56 लाक रुपए बताई जा रही है जिसके बाद से ही बिचोलियों में हरकम मचा मासमुन जिले के सिंगोडा थानक शेतर के रहटी खोल जाच चोकी के पास पुलिस ने पाँच विक्तियों को साथ केलो सोने के साथ गरपतार किया है तो वहीं पुलिस अदिक्षक राजेस कुकरेजा ने बताया कि कुछ लोग दो अलग अलग कार में कुलकाता महाराष्ट के लिए निकले थे लेकिन जिन्हें चेकिंग के दौरान जब उनकी कार की तलाशी ली गई तो वहीं की सीट पर बने गुप्त चेमबर में साथ किलो च्रीयासी ग्राम सोना पाया गया तो वहीं पुलिस ने पांच विक्तियों से पुछताच करके डियाई आर को सौप दी किया यहां सूरजपूर में खाद विभाज ने कड़ी कारवाई कि है अलग अलग साथ जगहों पर खाद विभाज ने चापा मारा और इस चापे मारी में 2600 क्विंटल धान को जब बने चापे मारा यहां खाद विभाग का ये बड़ी कारवाई है जहां लगभग 2600 कुंटल द्धान को जब्त किया गया है चापे मारी से बिचोलिये में हरकम मचाओ अगली खबर पर उंखाजूर से है जहां भाचपा के जिला उपाद यक्ष और पंकाजूर के पूर्वनेगर पंचायत अजक्ष असीम राय हत्याकान मामले में S.I.T. को बड़ी सफलता मिली है आपको बता दें कि सत्याकान की जांच के लिए गठित अठारा सदस्षी S.I.T. दल ने आरूपियों को पकड़ा है हाला कि सत्याकान का मुक्ष शूटर विकास तालुकदार अभी भी S.I.T. की पकड़ से बाहर है और पंका जुन नगर पंचात अध्यक्च के और कॉंग्रिस ने ताब अपपा गांगुली और कॉंग्रिस पारशद विकास पाल ने असीम राय की हत्याकी शुपारी लिए थी खबर धमतरी से है जहां कसावाही गाउं में टायर के गुदाम में आग लगने से अड़कम मच गया आग ने गुदाम में रखे बड़ी संक्या में पुराने टायर को अपनी शपेट में ले लिया करमचारियों से सुचना पाकर मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेट की टीम आग पर काबू पाने के लिए कड़ी मसक्कत की रुक करेंगे अगली खबर की और अगली खबर सूरजपूर से है जहां करंजी में शराब बनाने वालों से परिशान होकर महिलाओं ने करंजी पुलिस चोकी का घहराव किया दरसल महिलाओं का आरोप है कि उनके द्वारा कई बार महुआ शराब कारोबारियों को लेकर शिकायत की जा चुकी है लेकिन कारवाई के बाद भी शेत्र में सराब अवैद कारोबार धड़ले से चल रहा है जिसके कारण गाओं के बड़े बुजर्गों के साथ अब छोट दिनों के अंदर कारवाई ना होने पर संयुक्त कार्याले का घेराव करने की बाद भी कही है जाएगी ताकि आने वारे समय में सरावी कारवाई की जाएगी और जल्दी जिनका नाम उनके बड़े बताया गया उनको पर भी करवाई की जाएगी खबरों में आगे बढ़ेंगे खबर जगदलपूर से है जहां अधेर ने एक यूवक की हत्या कर दी बस्तर पुलिस की कारवाई पर आरोपी ने जल्म कबूल किया आपको बता दें कि आरोपी की भतीजी और मृतक में प्रेम संबन था जिसकी जानकारी मिलने के बाद आरो 36 गड़ कॉंग्रेस की कमान AICC महा सचिव सचिन पालेट को सौब दी गई है बतार प्रभारी सचिन पालेट पहली बार परदेश के दोरे पर पहुँचे तो उनका भब स्वागत किया गया परदेश की नेताओं का कहना है कि सचिन युवा है अनुभवी है इसका लाब 36 गड़ में कॉंग्रेस पार्टी को मिलेगा वही भाजपा का कहना है कि अब 36 गड़ में बाग्यों को समालने के लिए कॉंग्रेस यहां सचिन पालेट को बुलाई लेकिन कॉंग्रेस का भला ह प्रदेश में चुनाव हारने के बाद बिखर रही कॉंग्रिस को एक जुट करना नाराज नेताओं को मनाना और सभी को एक साथ लेकर और लोकसभाग चुनाव की जीत तक चलना बेहत कटिन होगा हलाकि प्रभारी बनने के बाद पहली बार 36 गरदोरे पर पहुचे सचिन पाइलेट का भव्य स्वागत किया गया राइपुरे एरपोर्ट से लेकार कॉंग्रिस मुख्याले राजीव भवन तक जगा जगा कॉंग्रिस के नेताओं और कारेकरताओं ने सचिन का जोड़दार स्वागत किया जगे जगे बैरर पोस्टर लगाए पाइलेट ने भी राजीव भवन पहुचका प्रदिश कारेकारणी की बैठक ली बैठक में भारत जोडो नायात्रा की तैयारी और मिशन दो हजार चौबीस लोगसभा चुनाओं को लेकर चर्चा की गई जिसमें कॉंग्रिस की सभी पड़े नेता, दीपक बैज, नेता प्रतिपक्ष, डॉक्टर चौनदास महंत, तामरधस सहु समेथ मौजूद रहे। उसका एसास जनता को जरूर होगा, नौजवानों को, किसानों को, अगड़े, पिछड़े, दलित, अल्कंक, सब लोगों को साथ लेकर हम लोग आगे चलेंगे, मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले रोगसभा चुनाओं के अंदर, अब भूत पूर परणाम हम लोग लेकर आएंगे, एक जुड़ता से पूरे परदेश के अंदर कॉंगेस पार्टी काम करेगी, इस संगल पे साथ हम लोग यहाँ पर आए हैं देखें कि राजनीतिक में हर अर्जित होते रहता है, लेकिन किसी काबलियत पे सक नहीं करना चाहिए सचिन पाइलेट जी राजिस्थान के प्रदेश कॉंग्रेस के अद्धिश भी रहे और सेंटरल में मिनिश्टर भी रहे मगर बीजिपी पाइलेट की उड़ान पर सवाल उठा रही है और तंच कस्ते हुए कह रही है कि 36 कड कॉंग्रेस ने अपनी टूटी नाव चलाने के लिए राजिस्थान से पाइलेट बुलाया है ये वो पाइलेट है जो अपने राज में कई बार उड़तेवे जहास को पटखरी दे चुका है जिसके बाद उनकी उड़ान पर सवाल लाजमी है इससे पहले भी कुमारी शेलजा को यहां का प्रभारी बनाया गया था जिन्होंने हर्यान में कॉंग्रेस को डुबवया अब पाइलेट आ रहे हैं बगावत करने वाले लोग ही आज कॉंग्रेस का सहारा बन गए ऐसे में 36 गड़ की बांगियों को सम्हालने के लिए कॉंग्रेस यहां बुला रही है लेकिन इससे कॉंग्रेस का भाला होने वाला नहीं है अब पाइलेट जी आ रहे हैं यहां जो राजस्थान में कॉंग्रेस को डुबाने का काम की हैं अपने अपने राज्जी में जिनोंने बगावत किया ऐसे बगावत करने वाले लोग ही आज कॉंग्रेस पार्टी के सहारा बने हुए हैं और 36 गड़ के जो बागी हैं उन सार के बागियों को संभालने के लिए अब इस तरह के लोगों को कॉंग्रेस पार्टी अपने राज्जी में बुला रही हैं इससे कांग्रेस का कोई भाला होने वाला नहीं है मगर सचुन पाइलेट का कहना है कि आने वाले लोग सभा चुनाव के लिए सभी तैयार हैं संगठन को दुरुस्त कर कारेकरताओं को चुनावी मैदान में उतारेंगे और आने वाले चुनाव में दुगनी ताकत से वापसी करेंगे अब देखना ये है कि विधान सभा चुनाव में हार कर रास्ता खोच की कॉंग्रेस को रोशनी दिखाने में पाइलेट कितना सफल हो पाते हैं ये तो आने वाला भविश्य ही बताएगा इंडिया वोईस के लिए राइपुर से रिकास्यादों के रिपूर 36 गार्ड कोशला भूमे में फिलाल अब कले बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहें ये वोईस नमसकार